यार Karan Johar की प्रोड्यूस की हुई मूवी kill kill 5 जुलाई को रिलीज होने वाली है। इसका मैंने रिव्यू भी किया है, तुम जाकर मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो। एनिमल को टक्कर दे रही है ये। यार एक बात तो माननी पड़ेगी, करण चाची को पता है कि भाई पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना है और खुद की हाइप कैसे बनानी है। और तुम एक बात भी मानते होंगे मेरी कि भाई यार करण चाची को तुम प्यार करो, उन पे गुस्सा करो, उनसे नफरत करो, तुम उन्हें इग्नोर बिल्कुल नहीं कर सकते हो।
बात तो सही है। <laughs>
और कुछ लोग तो उन्हें Nepotism King भी कहते हैं, लेकिन यार मैं उन्हें बेस्ट डायरेक्टर्स की लिस्ट में शामिल करती हूँ। उसके पीछे का रीजन है, आज आपको उनकी कुछ ऐसी मूवीज के बारे में बताने वाले हूँ जिससे वो प्रूफ करते हैं कि भाई वो बेस्ट डायरेक्टर की लिस्ट में शामिल होने के लिए लायक है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
चाचा ये साधारण फौजी नहीं है।
हाय गाइस, मैं हूं सुहानी और आप देख रहे हैं Filmy Jaat Girl. यार Karan Johar की पहली डायरेक्टेड मूवी आई थी Kuch Kuch Hota Hai और वो हिट गई थी। मतलब बहुत कम ऐसा होता है कि कोई डायरेक्टर कोई मूवी डायरेक्ट कर रहा है अपनी पहली और वो हिट चली जाए, लेकिन Karan Johar ने अपनी पहली फिल्म के साथ साबित कर दिया था कि भाई वो बेस्ट डायरेक्टर बनने के लिए लायक है। 1998 में ये फिल्म आई थी और इसको देखने के लिए यार आज भी मैं टीवी के सामने बैठ जाती हूँ। ये उनकी क्लासिक फिल्मों में से एक है, ये उनके करियर की सबसे बड़ी हिट फिल्म में से एक है। प्यार क्या होता है, दोस्ती कितनी इंपॉर्टेंट होती है, मूवी के डायलॉग, मूवी के गाने सब इतना बढ़िया मैसेज देते हैं। एक एक चीज मिलकर ना एक मैजिक क्रिएट करती है।
तुम पास आए,
Karan Johar ने जो स्क्रीन पर जादू उस टाइम पर बिखेरा था ना, वो आज तक काम करता है। मैं मानती हूँ कि आजकल की जो जनरेशन आ रही है उनको शायद ये मूवी पसंद नहीं आ सकती, लेकिन हमारी वाली जनरेशन को प्यार, दोस्ती, इन सब के बीच में बैलेंस किस तरीके से बैठाना होता है ना, ये मूवी बहुत ही बढ़िया तरीके से सिखाती है। अगर तुम आजकल की जनरेशन हो और तुमने अभी तक ये मूवी नहीं देखी है तो Amazon Prime या फिर Hotstar पर तुम इसे आज भी देख सकते हो।
तुमने न जाने क्या।
और Karan Johar सिर्फ लव स्टोरी ही नहीं बल्कि फैमिली ड्रामा भी बहुत बढ़िया तरीके से बनाते हैं। जब उन्होंने Kabhi Khushi Kabhie Gham बनाई तो शायद उन्हें एहसास भी नहीं हुआ होगा कि भाई वो क्या बना रहे हैं। ये आज तक एक कल्ट फिल्मों में काउंट होती है और तीन अलग अलग जनरेशन के स्टार अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, ऋतिक रोशन, इन तीनों के बीच में जो बढ़िया कॉम्बिनेशन होता है ना, वो किसी डायरेक्टर के लिए बहुत मुश्किल होता है, लेकिन यहाँ पर Karan Johar ने वो कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया तरीके से दिखाया। घर में किस तरीके से बाप बेटे के बीच में लड़ाई होती है और उसे किस तरीके से हम ठीक कर सकते हैं और ईगो को छोड़कर कैसे अपने रिलेशंस को बचा सकते हैं, उनकी ये मूवी बहुत बढ़िया तरीके से वर्क करती है इस चीज का मैसेज देने के लिए।
Kabhi Khushi Kabhie Gham.
इनफैक्ट अगर मैं करीना कपूर के पू के कैरेक्टर के बारे में बात करूं तो भाई उस टाइम पर सनसनी आ गई थी। उनके स्टाइल, उनकी डायलॉग डिलीवरी, हर चीज लोगों को काफी पसंद आई थी और उनका वो डायलॉग आज भी फेमस है कि भाई कौन है वो जिसने पू को मुड़कर नहीं देखा।
और ये Karan Johar की वो मूवीज है जो ये प्रूव करके दिखाती है कि भाई वो बेस्ट डायरेक्टर है। यार Karan Johar ने फैमिली ड्रामा और सिर्फ प्यार से रिलेटेड मूवीज नहीं बनाई है, उन्होंने कुछ ऐसी मूवीज भी बनाई हैं जो कुछ सोशल मैसेज देती है। Karan Johar की movie my name is Khan तो मैं याद ही होगी, जिसमें शाहरुख खान और काजोल थी। यार क्या मूवी थी, आज भी उस मूवी को हर कोई बैठकर देख लेता है। और ये मूवीज Karan Johar की सबसे राजनीतिक फिल्मों में से एक है। मान लिया कि उस टाइम पर इस मूवी को मिक्स्ड रिएक्शन मिले थे। शाहरुख खान ने रिजवान का कैरेक्टर प्ले किया था जो अमेरिका के राष्ट्रपति से मिलना चाहता है और बेसिकली वो मिलकर ये मैसेज कन्वे करना चाहता है कि यार मैं कोई टेररिस्ट नहीं हूँ। 9/11 के बाद ये मूवी उसी कॉन्सेप्ट को और उस टाइम पर लोग क्या क्या चीजें सफर कर रहे थे उन सारी चीजों को ये मूवी दिखाती है और एक अच्छा मैसेज देने की कोशिश करती है।
नाम क्या है आपका? रिजवान खान। खान।
शाहरुख खान ने रिजवान के कैरेक्टर को बहुत ही बढ़िया तरीके से प्ले किया था और काजोल की एक्टिंग को तो मैं कैसे ही भूल सकती हूँ यार, कैसे इग्नोर कर सकती हूँ। Karan Johar की ये फिल्म उन लोगों के दर्द को बहुत ही बढ़िया तरीके से स्क्रीन पर उतार कर दिखाती है। अगर तुम इस मूवी को देखना चाहते हो और शाहरुख खान की बेस्ट एक्टिंग में से कुछ देखना चाहते हो ना, तो आज भी तुम इसे हॉटस्टार पर देख सकते हो। देखो यार, इंडियन सिनेमा को जब 100 साल पूरे हुए थे तब Karan Johar की Bombay Talkies आई थी, जिसमें वो खुलकर होमोसेक्सुअलिटी के बारे में बात करते हैं। इस मूवी में 4 अलग अलग कहानियां दिखाई गई थी और हर कहानी को अलग अलग डायरेक्टर ने डायरेक्ट किया था। इसमें एक कहानी जिसमें रणदीप हुड्डा और रानी मुखर्जी थे, उसको Karan Johar ने डायरेक्ट किया था। इसमें होमोसेक्सुअलिटी को लेकर बहुत ही बढ़िया तरीके से बात की गई थी। लोग होमोसेक्सुअल लोगों को लेकर क्या सोच रखते हैं, उनके साथ कैसा बर्ताव करते हैं, ये सारी चीजें स्क्रीन पर बहुत ही बढ़िया तरीके से उतार कर दिखाई गई थी। देखो यार, Karan Johar की बहुत सारी ऐसी मूवीज हैं जिनके बारे में मैं बात करना चाहती हूँ। कभी अलविदा ना कहना, स्टूडेंट ऑफ the year, Ae Dil Hai Mushkil, love stories, ghost stories और वो लास्ट ईयर I थी रॉकी और रानी की प्रेम कहानी। ये वो सारी मूवीज हैं जो ये प्रूव करके दिखाती हैं कि Karan Johar एक बेस्ट डायरेक्टर हैं
फर्क तो खत्म नहीं होगी, मगर ये रिश्ता खत्म हो चुका है रॉकी।
और वो जिस भी मूवी को प्रोड्यूस करते हैं भाई वो हिट तो हो ही जाती है। बाकी तुम बताओ कि तुम्हें उनकी कौन सी मूवी पसंद है और क्या तुम Karan Johar की बेस्ट मूवीज का या बेस्ट डायरेक्टेड मूवीज का सेकंड पार्ट चाहते हो, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। मैं मिलूंगी तुम्हें नेक्स्ट वीडियो में, तब तक तुम Filmy Jaat Girl को सब्सक्राइब कर लेना और हाँ, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूल जाना।